अंबाला में एक तरफ बारिश हुई तो दूसरी तरफ उमस भरी गर्मी से राहत मिली, मौसम सुहाना हुआ। किसानों ने भी बारिश को देख चेहरे उनके खिल गए, राहत की सांस ली। दूसरी तरफ लोगों के लिए समस्या भी बढ़ गई। थोड़ी ही देर की बारिश ने प्रशासन के दावों की पोल खोल दी। अंबाला की सड़कें, गलियां तालाब में तब्दील हो गईं।
अंबाला में काफी दिनों से उमस भरी गर्मी पड़ने से लोगों को परेशानी हो रही थी। वहीं बारिश नहीं पड़ने की वजह से किसान भी मायूस थे। भीषण गर्मी की वजह से बिजली सप्लाई में भी दिक्कत आने लगी थी। बारिश नहीं होने की वजह से किसानों की धान की फसल की रोपाई में भी बाधा आ रही थी। लोग इंतजार कर रहे थे कि कब बारिश हो और गर्मी से निजात मिले। किसान भी इस बारिश का इंतजार कर रहे थे। उनके धान की रोपाई नहीं हो पाई, वो मायूस हुए। वहीं सुबह अचानक मौसम बदला और आसमान में घने बादल छा गए। मूसलाधार बारिश शुरू हुई। बारिश की वजह से एक तरफ जहां लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिली और मौसम सुहावना हो गया, वहीं किसानों के भी चेहरे खिले हुए नजर आए। एक लंबा इंतजार जो किसानों का बारिश का था वो खत्म हो गया। बारिश से एक तरफ जहां लोगों को राहत मिली है, वहीं अब किसान भी खुश हैं। वहीं दूसरी तरफ लोगों के लिए समस्या भी बढ़ गई है। थोड़ी ही देर की बारिश ने प्रशासन के सभी दावों की पोल खोलकर रख दी। अंबाला की सड़कें और गलियां तालाब बन गईं। जल भराव के चलते आने जाने वाले लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। लोगों ने पानी निकासी नहीं होने के कारण प्रशासन को खरी खोटी भी सुनाई।
आज आधे घंटे की बरसात ने प्रशासन के दावों की पोल खोल दी है कि वही जल जल भराव है जो आप चारों तरफ देख सकते हैं। और जो इस सरकार का कहना था सबका साथ सबका विकास, उस नारे की धज्जियां उड़ चुकी हैं। इस सरकार ने सिर्फ अपना ही विकास किया है और जो यहाँ के बाशिंदे हैं उनको राम भरोसे छोड़ दिया है। अभी तो आप ये मानो कि पिछले साल यहाँ फ्लड आई थी और टांगरी की समस्या में बांध बनाने के लिए भी हमने उठाई हुई है, लेकिन जो ये इंटरनल जल भराव है ये तो बहुत बड़ी समस्या बन गया। अभी तो बाढ़ की जरूरत ही नहीं है, इस बारिश से ही सारे घर यहाँ डूब चुके हैं, तो प्रशासन को आके यहाँ देखना चाहिए।
लोगों का कहना है कि प्रशासन को कितनी बार चेतावनी दी जा चुकी है, लेकिन उनके कान पर जूं तक नहीं रेंगती। स्थानीय लोगों ने प्रशासन से उचित पानी निकासी की अपील की।
अभी थोड़ी सी देर बरसात हुई है, इस बरसात में ये जो मेरे पीछे की गली है इसका ये हाल है कि लोगों के घरों में पानी घुस गया है। अगर यही हाल इस थोड़ी सी देर की बरसात में होता है तो पानी घर में घुस रहा है, तो दो दिन अगर लगातार बरसात चलती है तो हमारे लिए तो वही पिछले साल जैसे हालात हो जाएंगे। ये बाढ़ आए ना आए, लेकिन हमारे घरों में तो पानी घुस गया, हमारे लिए तो यही बाढ़ है। और इस चीज़ को नगर निगम को, प्रशासन को बार बार सचेत किया है, लेकिन आज तक कभी किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया। लेकिन यही एक हमारी विडंबना है कि हमारा प्रशासन इतना निकम्मा है कि हमारे प्रशासन के कानों पे जूं नहीं रेंगती है।
बरसात बढ़िया हुई थी आज थोड़ी तो अच्छी होगी, नहीं तो दस पंद्रह दिन पहले होनी चाहिए थी।
बारिश का तो बहुत फायदा होगा जी, फसल को सारी को फायदा होगा, किसानों को बहुत फायदा होगा जी। अभी तो बोरों में भी पानी नहीं जा रहा था अभी अभी बरसात से तो खेत भर जाएंगे, बहुत खुशहाली आएगी।
बहरहाल अंबाला में बारिश की वजह से जहां एक तरफ लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत तो जरूर मिली है, लेकिन जगह जगह पानी भरने से लोगों को कई दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। टोटल टीवी के लिए कृष्ण बाली की रिपोर्ट।